तो प्यारे बच्चों आज हम डिस्कस करेंगे क्लास 6-2-8 के लिए जो मिसन बुनियाद में हिंदी कहानी की बुक मिली है उसमें हमारा संगीत कहानी को साथ में इसके कोस्टन आंसर को बाकि सभी कहानी आप चैनल पर देख सकते हो मिल जाएगी साथ में जो हमारा गणित बु नीन तूटते ही वे चिलाए तुम्हें दिखता नहीं हम सो रहे हैं चम्मच मायूसी से बोला दोस्त मैं क्या करूं जब जिसका मन करता है मुझे इधर से उधर पटक देता है मैं अपना दर्द किस से कहूं मेरा दर्द समझने वाला तो कोई भी नहीं है कप और प्लेट को लगा कि वे सही बात कह रहा है वे भी बोल उठे सही कहा हमारा दर्द भी कम नहीं है अचानक हमारे उपर गर्म पानी डाल दिया जाता है कभी कभी तो उफ ठंडा पानी भी डाल देते हैं लोग तुम भी तो हमारा हाल समझने की कोशिस करो दोनों की बाते सुनकर मेज से भ यह तो सही नहीं है इसका कुछ तो हल निकलना चाहिए चम्मच कप और प्लेट मिलकर सोर मचाने लगे हमें इनसाब चाहिए हमें इनसाब चाहिए तब यह मालकिन किसी कारिगर को लेकर आ गई जरा देखो तो सही ये मेज कई दिनों से डगमगा रही है किसे सही कर दो वरना सारे बरतन गिर जाएंगे ऐसा मालकिन ने कहा कारिगर ने बेचारी मेज की पीठ पर दो कीले ठोंक दी मेज थर्रा कर रह गई उसके जाते ही मेज ने रोनी सूरत बना कर का अब बताओ किसका दुख जादा है मेज की बाते सुनकर सभी को लगा की वे सही कह रही है उसका दुख भी कम नहीं है फिर तो कब चम्मच प्लेट सभी खनखना कर बजने लगे प्लेट बोली हमेज दुख में भी हस्ते रहना चाहिए चम्मच बोला हमारा बजना ही तो हमारा संगीत है तो ये थी स्टोरी हमारा संगीत कोशन वन कप और प्लेट का दर्द क्या था आंसर कप और प्लेट का ये दर्द था कि लोग कभी उनके उपर गर्म पानी डाल देते हैं तो कभी ठंडा पानी डाल देते हैं अगला कोशन, सेकंड कोशन, कारीगर ने मेच की पीट पर कीलें क्यों ठोक दी, आंसर कारीगर ने मेच की पीट पर कीलें, इसलिए ठोका क्योंकि मेच कई दिनों से डगमगा रही थी, जिससे सभी वरतन गिर जाने का डर था, अगला कोशन, हमें इंसाफ चाहिए हमें इंसा कि अगला question इंसाफ्स सब्द का क्या अर्थ है इस प्रयोगकर सब्सक्राइब दाइजन है बीजिद दूसरी कि इस वह किация से मुटने लाइज उसाइजनख़ अगला कोशन फाइफ और लाश्ट कोशन फाइफ यदि कहानी में तवा होता तो वे अपने बारे में क्या बाते करता आंसर तवा अपने बारे में यही कहता कि मेरी हालत तो सबसे खराब है भाई लोग मुझे हमेशा गर्म करते हैं जिसकी वज़े से मैं काला पड़ गया हू कभी कभी मुझे फ्राइ पेन की तरह इस्तेमाल करते हैं तथा काम के बाद सीधा खड़ा कर देते हैं आप इससे अलग भी लिख सकते हो जो आपके मन में हो ठीक है तो इतना था इस वीडियो में इसी के साथ एक कहानी कम्प्लीट हुई अगर कहीं पर डाउट है तो कोमें कर सकते हो मिलते हैं अगली वीडियो में थाइंक यू फॉर वाचिंग इस वीडियो एंड टेक केर